तो ऐसी ही ज़िंदगी हम लोगों की रहती है। तो इसीलिए मैं कह रहा था हर किसी के बस की भी नहीं है पहाड़ों पे ज़िंदगी बिता पाना, क्योंकि अगर पहाड़ों में आपको ज़िंदगी काटनी है तो परिश्रमी होना बहुत ज़रूरी है। हे गाइस, गुड मॉर्निंग, नमस्कार, की हालचाल। उम्मीद करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। मैं आपका अपना दोस्त भूपेंद्र सिंह स्वागत करता हूँ आपका एक और नए फ्रेश और कमाल ब्लॉग में पहाड़ों से। दोस्तों सुबह सुबह का समय है, तो ब्लॉग की शुरुआत ही कर लेते हैं, दिन की शुरुआत ही करते हैं। आप देखते हैं क्या क्या हो सकता है दिन भर, क्योंकि आज भी घर ही पे हैं। और सुबह सुबह सुनिए चिड़ियाओं का हाल क्या हो रहा है, खास करके तोता का, पैरट का। सबसे ज़्यादा आजकल वही आ रहे हैं पहाड़ों पे फल खाने के लिए। और मौसम भी काफ़ी अच्छा हो रखा है, सुबह से हल्की धूप आ रखी है, तो दिन भर देखते हैं मौसम भी कैसा रहता है, क्या पता बारिश होती है या नहीं होती है। मैं जा रहा हूँ अभी कसैली मार्केट की तरफ को, थोड़ा आगे चल के आपको सुबह के नज़ारे दिखाता हूँ। तो शुरुआत ही कर लेते हैं आज के ब्लॉग की। चैनल में पहली बार विजिट किए हैं और पहाड़ों के ब्लॉग आप लोगों को पसंद आते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और सपोर्ट ज़रूर करिएगा। तो चलिए दोस्तों चलते हैं आगे की तरफ को और नज़ारे दिखाऊंगा आपको। तो जो ऊपर एरिया देख रहे हैं दोस्तों, यहाँ भी देखिए पैरट्स का क्या हल्ला हो रहा है। जहाँ तक मौसम व्यूज़ की बात करूँ तो आज मॉर्निंग व्यूज़ इस प्रकार आ रहे हैं। तो फाइनली दोस्तों डेयरी पे मैं पहुंच गया हूं और दूध भी मैंने फिलअप कर लिया है। रोडों में केन भी रखने लग गए हैं और सामने मुक्तेश्वर घाटी की तरफ को बढ़िया हिमालय दिख रहा है, हिमालय की चोटियां दिख रही हैं। ये देखिए फ्रेंड, आज मौसम थोड़ा क्लियर है, जिस कारण हिमालय की चोटियां देखने को मिल रही हैं। और सुबह सुबह ऐसा नज़ारा देखने को मिले तो बात ही कुछ अलग होती है। काफ़ी खूबसूरत मंजर, काफ़ी खूबसूरत दृश्य देखने को मिल रहा है सामने की तरफ। तो फाइनली दोस्तों मैं आ चुका हूँ कसैली मार्केट से दूध दूध देके। और मार्केट में तो काफ़ी सुनसानी बनी हुई है, क्योंकि आजकल काम धंधे के दिन है पहाड़ों पे, तो लोग अपने कामों पे व्यस्त हैं। और ऊपर से आज है संडे, तो सरकारी कामकाज भी सारे बंद हैं, बैंक वगैरह बंद हैं, समिति वगैरह जो होती हैं सारी बंद हैं संडे के चक्कर से। तो मार्केट में काफ़ी सुनसानी देखने को मिल रही थी। और एक चीज़ और, बारिश होने से ना मौसम काफ़ी अच्छा हो गया है। जो गर्मियों के मौसम में एक धुंध सी हो जाती है पहाड़ों में, दूर दूर तक दिखाई नहीं देता है, हिमालय की चोटियाँ दिखना बंद हो जाती हैं। तो बारिश होने से धीरे धीरे वो कम हो रहा है और शानदार हिमालय की चोटियाँ दिखना प्रारंभ हो चुकी हैं। आज भी काफ़ी अच्छा हिमालय दिख रहा था कसैली मार्केट से। और रास्ते में यहाँ भी देख सकते हैं आप, राजबा पे जो खंभे हैं वो लगाए जा रहे हैं।
तो सुबह सुबह आज पहाड़ों में भी काफ़ी अच्छी रौनकें बनी हुई हैं और अभी समय भी करीब साढ़े आठ बजे का हो रहा है सुबह का। तो मैं भी आ चुका हूँ दूध दूध देके डेयरी से। तो आप लोग उठे हो नहीं उठे हो, कितने लोग उठ चुके हैं अभी? अगर शहरों तो मेरी ये वीडियो पहुँच रही है तो आप हमें कमेंट में बताइएगा आप कितने बजे उठते हैं और मॉर्निंग रूटीन आप लोगों का क्या रहता है। तो दोस्तों सीन अभी ऐसा है, करीब सुबह के दस बज रहे हैं। मैं भी कसालेक से आ गया था, खाना वाना भी खा लिया, यानी कि नाश्ता मैंने कर लिया है। तो जो कल मैं पेटियाँ लेके आया था नाशपाती तोड़ने के लिए, तो आज घर पे तोड़ रहे हैं घर वाले नाशपाती। तो मैं भी अब चलता हूँ खेतों की तरफ को और नाशपाती ले आते हैं जो घर वाले तोड़ रहे हैं, क्योंकि फिर बारिश का मौसम भी बन रहा है। अगर बारिश हो जाएगी तो फिर दिक्कतें हो जाएंगी, तो इसलिए जल्दी जल्दी मैं उनको ले आता हूँ खेतों से और घर पे लेके ला के संभाल लेते हैं। फिर देखते हैं दिन में अगर पहुँचाया जाता है या फिर कल पहुँचाता है, जो भी होगा वो करते हैं। घर ही पे हूँ, घर का काम भी करना ही होता है, तो चलता हूँ खेतों की तरफ। बाकी मौसम नज़ारे आप देख सकते हैं, धीरे धीरे आसमान में बादल भी आने लगे हैं। सुबह तो मौसम एकदम क्लीन था, आसमान में बादल नहीं थे, धूप आ रखी थी बढ़िया, लेकिन अभी दो तीन घंटे बाद ही आसमान में बादल आ गए। तो इसीलिए बारिश आने से पहले अपना काम कर लेते हैं, क्योंकि काम ज़रूरी भी है। और मैं जाने लगा हूँ खेतों की तरफ को, चलते हैं खेतों की तरफ और नाशपाती घर वाले तोड़ ही रहे हैं, उनको ले भी आऊँगा। तो फाइनली दोस्तों मैं पहुंच गया हूं खेतों पे और यहाँ पे मम्मी लोग चाय पी रहे हैं। नाशपाती भी थोड़ी तोड़ी हुई है, दो कट्टे यहाँ पे रखे हुए हैं। और नाशपाती तोड़ने के लिए हमारे वहाँ आए हैं नंदन जी, हमारे पड़ोस के, क्योंकि ये ऊंचे ऊंचे पेड़ हैं, देखिए काफ़ी बड़े पेड़ हैं, इन पे लगी हुई नाशपाती। अब हम लोगों को थोड़ी दिक्कत रहती है पेड़ में चढ़ने में, लेकिन इनको बढ़िया आइडिया है, बढ़िया इन इनसे आसानी से टूट जाती हैं नाशपातियाँ, तो इनको बुलाया है हमने। तो इन पेड़ों से आप नाशपाती तोड़ी जाएगी, फिर यहाँ से मैं सब नाशपाती घर पे पहुँचाता हूँ, फिर देखते हैं दिन में उनको रोड पे ढोला जाएगा। तो फ्रेंड फाइनली नाशपाती ढुलान शुरू हो चुका है। अब मैं फटाफट इन कट्टों को जितने भी भर रखे हैं तो इनको रख देता हूँ फटाफट घर पे। तो फ्रेंड अभी समय हो रहा है करीब साढ़े बारह बजे का। तो फाइनली मैंने कुछ राउंड तो लगा लिए हैं नाशपाती के, यानी कि घर पे नाशपाती पहुंचा दी है खेत से। कुछ राउंड और लगेंगे क्योंकि खेत में तोड़ ही रहे हैं। और तो अभी बैठा था यहीं पे खेत के पास में, ये रोड भी खा रहा था, इसको हम रोड बोलते हैं, जो हरेले में मेन हमारे यहाँ पे बनती है। हम तो हरेला अपना बना नहीं पाए, हमारे परिवार में हो गई थी कैजुअल्टी, इसलिए हम तो बना नहीं पाए। और आस पड़ोस से जिन्होंने भी हरेला बनाया तो वो लोग हमारे घर पे हमको दे जा रहे हैं। ये होती है रोट दोस्तों, जिसको हम बोलते हैं। ये आटे की बनाई जाती है और गुड़ के पानी से इसका आटा गूंदा जाता है, तो काफ़ी टेस्टी होती है खाने में।
तो थोड़ा थकान भी हो गया था, रिलैक्स भी कर रहा हूँ और फिर देखते हैं दिन में उसको रोड पे पहुँचाना होता है या फिर कल पहुँचाएंगे, देखते हैं क्या हो पाता है। पहले खेतों से जितना हो रहा है उसको घर पे ले आते हैं। तो इसीलिए कहता हूँ दोस्तों, पहाड़ों पे लाइफ इतनी भी आसान नहीं है, बहुत मेहनत यहाँ पे हम लोग की होती है। सुबह से शाम तक लाइफ हम लोग बहुत मेहनत करते हैं। पहाड़ तो सभी को अच्छे लगते हैं दोस्तों, पहाड़ों की खूबसूरती सभी को अच्छी लगती है, पर हर किसी के बस की बात नहीं है पहाड़ों में पहाड़ों की ज़िंदगी जी सके। तो यही सब था जो मैं अपनी फैमिली के साथ शेयर करते रहता हूँ और हमेशा करते रहूँगा, और हमारी लाइफ कैसी रहती है पहाड़ों में वो सब आपको बताते रहूँगा। तो यहीं पास में मैं बैठा हुआ था, मेरे पीछे मस्त पेड़ हैं नींबू के, और इन पर नींबू भी अभी है देखिए। बाकी मौसम का तो ऐसा ही है, अब देखिए कभी भी बारिश हो सकती है, कभी भी रुख बदल सकता है मौसम का। तो फ्रेंड अभी समय हो रहा है करीब दोपहर के ढाई बजे का, खाना वाना खा लिया है और जो सुबह से हम काम कर रहे हैं नाशपाती तोड़ने का, तो ये घर पे कट्टे भर रखे हैं देखिए, तो इनको पहुंचाना है आप सीधे रोड पे। लगभग तीन राउंड लगेंगे रोड पे आ, मेरे, तो इनको पहुंचाता हूँ रोड पे और अपने काम से फ्री होता है। एक स्टेप और रह गया मेहनत भरा, तो वो भी कंप्लीट करते हैं, फिर जाके रिलैक्स मिलेगा। आज दिन में भी सोया नहीं, करीब अभी दो बजे मैंने खाना ही खाया, तो खाना खा के फिर अब लग जाता हूँ काम पे। और व्यूज़ की बात करें, दोपहर के समय में कुछ इस प्रकार मौसम हुआ है, हल्की धूप आ रखी है और इस तरफ को पूरा कोहरा आ रहा है घाटियों पे नीचे को। तो फाइनली फ्रेंड नाशपाती ढुलान का कार्य शुरू हो चुका है। मैं घर से ढोने लगा हूँ नाशपाती, और नाशपाती भी हम ऐसे ढो रहे हैं, आधे रास्ते तक भाई ला रहा है, आधे रास्ते से रोड पे मैं ले जा रहा हूँ नाशपाती को। पूरा कट्टा है ये देखिए। अब जल्द से जल्द नाशपाती ढो लेते हैं और इसको रोड पे पहुँचा देते हैं ताकि टाइम से माल हल्द्वानी के लिए निकल जाए। और आज भी काफ़ी हार्ड वर्क हो रहा है, सुबह से ही हार्ड वर्क, पहले खेतों पर गए, नाशपाती तोड़ी, फिर घर पे उसको पहुंचाया। अब घर से उस पर कट्टों में भर के नाम वाम लिख के पहुंचा रहा हूं मार्केट के लिए रोड पे। तो ऐसी ही ज़िंदगी हम लोगों की रहती है। तो इसीलिए मैं कह रहा था हर किसी के बस की भी नहीं है पहाड़ों पे ज़िंदगी बिता पाना, क्योंकि अगर पहाड़ों में आपको ज़िंदगी काटनी है तो परिश्रमी होना बहुत ज़रूरी है। पहाड़ों पे मेहनत बहुत होती है दोस्तों सुबह से शाम तक, क्योंकि रोड सुविधा भी नहीं होती है उतनी, और मेहनत तो काफ़ी करनी होती है, तब जाके पहाड़ों में जीवन चल सकता है, ज़िंदगी की गुजर बसर हो सकती है। तो यही सब है। तो चलता हूँ दोस्तों, इसको पहुँचा देता हूँ रोड पे। तो फाइनली दोस्तों रोड पे पहुँच चुका हूँ। रोड पे यहाँ पे रख रहा हूँ अपनी नाशपाती को, और पास में क्यों कोई गोभी भी ढो रहा है, और गाड़ियाँ बिल्कुल रेडी हैं। अभी जाएंगी दूर दूर, जैसे गांव के दूर दूर एरिया हैं तो उन जगहों पर जाएगी, और रोडों पे ऐसे ही माल रखा होगा तो उनको लेके आएगी और शाम को फिर हल्द्वानी के लिए। यहाँ से भी काफ़ी सुंदर व्यूज आ रहे हैं।
तो फाइनली दोस्तों सभी कट्टे मैंने रोड पे पहुंचा दिए हैं। एक कट्टा रह गया है जिसे भाई लेके आ रहा है। दो घंटे लग गए इनको पहुंचाते पहुंचाते और हालत तो आप देख ही रहे हैं, हालत भी ख़राब हो चुकी है। काफ़ी दूर से लाना होता है, सर पे करीब तीस पैंतीस किलो का बोझा डाल के हम सर पे लेके आते हैं। ये लगभग एक डेढ़ किलोमीटर चलना होता है। कहीं पे बहुत उतराई होती है तो कहीं कहीं पे बहुत चढ़ाई होती है। तो काम बहुत हार्ड हो गया आज और वाट भी लग चुकी है। जितनी एनर्जी थी लग सभी ख़त्म हो गई है। तो यहाँ पे रख दिए हैं, देखिए इतना ढेर पहुँचा दिया है रोड पे, बस एक कट्टा रह गया। आठ कट्टे बनाए थे घर वालों ने। और पास में गोभी का ढेर भी बढ़ चुका है, गोभी भी लगातार ढो रहे हैं घोड़े वाले। तो मेरा काम तो हो गया है कंप्लीट। तो अब मैं चलता हूँ पास में हमारी मार्केट है कसैली मार्केट, वहाँ पे थोड़ा सा मेरे को काम है तो वो काम करके आता हूँ, फिर चलूँगा सीधे घर को क्योंकि शाम भी होने ही वाली है। ये देख सकते हैं शाम के जो नज़ारे आ रहे हैं पहाड़ों पे, खूबसूरत औसम व्यूज आ रहे हैं। पास में है हमारी कसैली मार्केट, तो चलता हूँ मार्केट की तरफ। लगातार दो ढाई घंटे से काम और हालत ख़राब हो गई है आज। और गाड़ियों में भी माल लदने लगा है धीरे धीरे, तो समय से माल पहुँच गया हमारा भी रोड पे, तो चले जाएगा हल्द्वानी।
तो फाइनल फ्रेंड आज के दिन की भी शाम हो चली है पहाड़ों पे और आज भी दिन काफ़ी थकान भरा रह गया, बहुत हार्ड काम हो गया आज। जो शाम के नज़ारे हैं काफ़ी खूबसूरत आ रहे हैं, मन को एकदम रिलैक्स कर रहे हैं, एकदम शांति। तो अब खाना वाना खाते हैं, उसके बाद तो सो ही जाएंगे। तो फ्रेंड पहाड़ों से ये था हमारा दिन भर का ब्लॉग। आप लोगों को कैसा लगा कमेंट में ज़रूर शेयर करिएगा। तो इस खूबसूरत शाम के साथ ही आपसे लेते हैं विदा, आपसे मिलेंगे कल नए ब्लॉग में। तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय, ख्याल रखिएगा।